आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा के फोटॉन चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट कार्यफलन के धात्विक पृष्ठ पर आपतित होते हैं। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉनों की न्यूनतम गतिज ऊर्जा होगी। ए ऑप्शन है ज़ीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बी है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सी है दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, डी है दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो प्रश्न पूछा गया है कि छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटॉन है, चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट कार्यफलन है, ठीक है, के धात्विक पृष्ठ पर आपतित होते हैं, ये बोल रहा है दोस्तों, ठीक है। तो उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉनों की न्यूनतम गतिज ऊर्जा यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो, तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको थोड़ा सा प्रकाश विद्युत प्रभाव को समझना पड़ेगा, ठीक है। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव को थोड़ा समझ लेते हैं दोस्तों, ठीक है। मान लो दोस्तों ये हमारी एक धातु की सतह है, ठीक है। ये क्या है दोस्तों, एक धातु सतह है। अब धातु सतह में क्या होते हैं दोस्तों, मुक्त इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स मुक्त इलेक्ट्रॉन है। इनको मुक्त इलेक्ट्रॉन क्यों बोलते हैं दोस्तों, क्योंकि देखिए ये नाभिक से धनात्मक आवेश से क्या है, आकर्षण बल से बंधे हुए हैं, और ये नाभिक से बहुत दूर होते हैं दोस्तों, अंतिम कक्षा वाले इलेक्ट्रॉन है ना, तो इनका जो आकर्षण बल है ना कमजोर होता है दोस्तों, तो ये आसानी से क्या है दोस्तों, धातुक सतह से निकल सकते हैं, ठीक है, इसीलिए इसको मुक्त इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। अब जैसे मान लो इसमें प्रकाश आपतित हम लोग करते हैं, ठीक है, तो प्रकाश में हमारा क्या होता है दोस्तों, फोटॉन होता है, ठीक है। फोटॉन मतलब होता है ऊर्जा का बंडल, ठीक है, फोटॉन होता है ऊर्जा का बंडल। अब ये फोटॉन की ऊर्जा होती है एच न्यू, एच हमारा प्लांक नियतांक है, न्यू इसकी आवृत्ति है। अब ये जब टकराता है दोस्तों, ठीक है, तो देखिए दोस्तों एक निश्चित ऊर्जा का फोटॉन यहाँ पर टकराना जरूरी है दोस्तों, ठीक है, एक न्यूनतम ऊर्जा का फोटॉन टकराना जरूरी है, तभी ये क्या है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने में सक्षम होंगे, ठीक है। तो उस न्यूनतम ऊर्जा को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, कार्यफलन, जो यहाँ पर लिखा है ना, वह न्यूनतम ऊर्जा जो धातुक सतह से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आवश्यक हो उसको कार्यफलन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दे दिया है दोस्तों चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका कार्यफलन है, ठीक है, मतलब हमको न्यूनतम चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटॉन यहाँ पर टकराना जरूरी है, लेकिन यहाँ पर टकरा रहा है छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो इससे क्या हो सकता है दोस्तों, देखिए छह इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का फोटॉन टकरा रहा है, ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल सकता है, ठीक है, तो ये छह इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का फोटॉन यहाँ टकरा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये जब टकराता है इलेक्ट्रॉन से तो अपनी पूरी ऊर्जा इलेक्ट्रॉन को दे देता है दोस्तों, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रॉन जो है अपनी ऊर्जा को दो तरीके से उपयोग करता है। एक तो ये जो है नाभिक से जो बंध बंधा हुआ है इसको तोड़ने में ये उपयोग होता है, जिसको हम लोग कार्यफलन बोल रहे हैं यहाँ पर, और ऊर्जा का कुछ भाग जो है इसको गतिज ऊर्जा देने में उपयोग होता है। तो इस तरीके से ये देखिए इलेक्ट्रॉन्स यहाँ बाहर निकलता है, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने अभी ये बताया कि ये जो ऊर्जा है, देखिए कुल ऊर्जा एच न्यू है और इसको जो ऊर्जा का एक भाग जो है ये कार्यफलन के रूप में उपयोग हो रहा है दोस्तों, है ना, और एक भाग जो है गतिज ऊर्जा प्रदान कर रहा है, तो एक बटा एम वी का वर्ग इसको लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट का ये हमारा क्या है दोस्तों, देखेंगे तो ये अधिकतम जो ऊर्जा है छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है और कार्यफलन चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है, तो दो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, ये गतिज ऊर्जा में उपयोग हुआ दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का ऊर्जा, ठीक है। तो ये अधिकतम केस है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों, देखिए एक फोटॉन जो है ना एक ही इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालता है, ठीक है। लेकिन देखिए दोस्तों ये जो है नाभिक के अंदर इलेक्ट्रॉन की संरचना होती है, ठीक है। यहाँ पर कोई ऐसा जरूरी नहीं है दोस्तों कि मतलब अगर आप तीन फोटॉन इससे टकरा रहे हैं तो तीन ही इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, ठीक है। कई बार क्या है इलेक्ट्रॉन बाहर ही नहीं निकलता दोस्तों, ठीक है। तो अगर हम अगर न्यूनतम गतिज ऊर्जा की बात करेंगे दोस्तों, ठीक है, तो ये हमको शून्य के बराबर मिलेगा दोस्तों, ठीक है, अगर न्यूनतम की बात कर रहे हैं, क्योंकि हम ये जो फोटॉन टकराते हैं दोस्तों तो कोई ये जरूरी नहीं होता है कि वहां से इलेक्ट्रॉन निकल ही जाए दोस्तों, ठीक है। कई बार इलेक्ट्रॉन निकलता नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो न्यूनतम की अगर बात करें दोस्तों तो न्यूनतम गतिज ऊर्जा हमेशा शून्य मिलेगी दोस्तों, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसके लिए सही होगा दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।